सब्सक्राइब करें जुम्मा किचिन को और बैल आइकन को दबाएं ताके हमारी लेटिस्ट वीडियोज आपके पास सबसे पहले फ्री में पहुंचें अगर अचानक आपको कुछ मिठा खाने की क्रेविंग हो या कोई गैस्ट आ जयाएं तो आप ये खीर बिल्कुल में बनाके उनके सामने पेश कर सकते हैं ठंडी करके खाएं या फिर गर्म गर्म खाएं था दोनों तरह से यह बहुत ही टेस्टी लगती है तो आईए हम देख लेते हैं सूजी की खीर बनाने के लिए इंग्रीडियेंट्स तो तो तेड़ किलो मैंने दूद लिया है दूद मैंने कच्चा लिया है अगर आपके पास प्रेज में रखा हुआ बॉइल दूद है तो आप वो भी ले सकते हैं और मैंने लिया है जोटे पीसिस हैं जो के बिल्कुल ऑप्शनल है इसको डालने से जो हमारी खीर है उसका टे जायकरदार बन जाएगी रबडी की तरह क्योंकि इसके अंदर खोया होता है लेकिन अगर आपकी मर्जी नहीं है आपको पसंद नहीं है तो आप इसको बिल्कुल स्किप कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इसकी जगह थोड़ा सा मिल्क पावडर तीन टेबल स्पून के करीब या फिर फिर थोड़ा सा कंडनेंजंस बिल्क भी ढाव सकते हैं तो बरफी जो है वो थोड़ी मीठी होती है इसलिए मैने चीनी थोड़ी कम ली है अगर आप बरफी नहीं ले रहें तो आप फूड़ी सी चीनी को बढ़ा सकते हैं तो इस बरफी के जो पीसिस उनको हास से मसल के फिरो डालूंगी उसके दावबव मैंने लिये अअ पिस्ता जिसको कम्या चाहिए नावा अपनी प्रूंद के और यह जादा ले सकते हैं तो सबसे पहले जो हमारे ड्राइफ फ्रूट्स हैं उनको हम फ्राइए करें श्राइगी लिए हैं हमने और डाल देते हैं इसके अंदर एक टेबल स्पून देसी खी बहुत जाद गी नहीं चाहिए पस एक टेबल स्पून में आराम से रोस्ट हो जाएंगे और हम डाल देते हैं अपने ड्राइफ फ्रूट्स पादाम पिस्ते और काजू और तक्रीबन आधा मिनिट के लिए या फिर थोड़ा से जादा हम इनको रोस टर लेते हैं बस हलकी सी खुश्पू आ जाए इनमें से और थोड़ा से इनका कलर चीन जो जाए इससे जादा नहीं करेंगे वर नहीं कर गये हो जाएंगे राइफ रूट्स हो गए हैं इनको निकाल लेते हैं एक प्लेट में प्रकड़ाहीं में फिर से हम डाल देते हैं एक टेबल स्पूंगी और डाल देते हैं अपनी सूजी और सूजी को हम रोस्ट कर लेते हैं ताकि सूजी का जो कच्छा पल है वह खतम हो जाए तो तक्रीबार हम इसको लो फ्लेम पर दो मिनेट के लिए भून लेते हैं सूजी हमारी अच्छे से रोस्ट हो गई है बस बहुत करण नहीं चेंज हुआ इसका गैस को मैंने बंद कर दिया है और इसको भी बोल में निकाल लेते हैं तो सूजी मैंने बोल में निकाल ली है अब इसी कड़ाई के अंदर हम डालेंगे पहले दो टेबल स्पून पानी को बॉइल करने से पहले हमेशा दो टेबल स्पून पानी डाल देना चाहिए और हमारा दूद जो है वह बड़तन की तली में लगने का डर होता है अब यह मैंने लिया है देल लीटर फुल फैट मिल्क बूद को हम जलाते हुए मेडियम फ्लेम पर बॉइल कर देते हैं अच्छा सा बॉइल आ गया है तो डाल देते हैं हम इसके अंदर हरी लाइची और केसर और बस थोड़ा सा में इसे दो मिनिट के लिए पकने देते हैं दो मिनिट हो गए है अब हम डाल देते हैं इसके अंदर सूजी और साथ ही में हम डाल देते हैं इसके अंदर ड्राय फ्लूट्स थोड़े से हम गार्नेशिंग के लिए बचा लेंगे और इसको हम पाँच मिनिट के लिए पकने देते हैं ताकि जो हमारी सूजी है वो थोड़ी से पक जाए और फूल जाए तो बस लोग तू मीडियम फ्लेम पर हम इसको बीच बीच में चलाते हुए पका लेते हैं तो खीर को पकते हुए हो गए हैं पांच मिनिट और यह दिखे यह गाड़ी भी होने लगी है सूजी फूल गई है तो अब हम डाल देते हैं इसके अंदर चीदी और साथ ही में डाल देते हैं हम यह बर्फी जिसको मैंने हाथ से क्रंबल कर लिया है अगर आपके पास है तो जुरूर डाल दीजेगा पर नहीं है तो मिल्क पाउडर या फिर कुछ भी नहीं है तो इसको अब हम थोड़ी देर पकने देंगे ताके जो चीनी है वो घुल जाए और जो हमने बर्फी डाली है वो भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए तो लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इसे थोड़ी देर और पका लेते हैं तो सूजी हमारी अच्छा से फूल गई है चीनी और बर्फी इसमें घुल गई है और मैंने चेक कर लिया है मेरे हिसाब से पिल्कुल परफेक्ट मीठा है आप चाहें तो थोड़ा सा चीनी को ज्यादा भी कर सकते हैं और एक टिप है कि अगर आपकी खीर जो है ज्यादा ग करेंगे क्योंकि यह ठंडी होने के बाद बहुत ज्यादा थिक हो जाती है अपनी गयास को मैं बंद कर देती हूं और आपको डिशाउट करके दिखाती हूं देखिए तयार है हमारी सूजी की कि इतनी आसाली से बन गई है उतनी टेस्टी एकड़म क्रीमी जायतेदार यह खीर बनी है तो एक बार यह रेस्पी आप जूरूर ट्राइक कीजेगा और अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए कमेंट नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा अलाहाफिर